नागलोक में नागिन विष की एक ही इच्छा थी कि वो थी पृथ्वी पर जाने की, पर कभी उसको पृथ्वीलोक पर जाने का मौका ही नहीं मिला। ऐसे ही एक दिन सभी नाग नागिन के मुंह पर नागिन मोहिनी की ही बातें थी। सभी नाग नागिन आपस में बातें कर रहे थे। तभी वहां विष आती है और सभी को नागरानी मोहिनी के बारे में बात करता हुआ सुनकर एक नागिन से कहती है।
सखी, तुम किस नागिन की बात कर रही हो?
विश, तुम्हें पता नहीं कि हमारे नागलोक की होने वाली नागरानी कौन है?
नहीं सखी, हम नहीं जानते।
नागराज की सबसे छोटी पुत्री मोहिनी।
ये मोहिनी तो वही है ना जो नागलोक में सबसे कमजोर नागिन है?
हाँ है तो वही, पर होने वाली नागरानी भी तो वही है ना। अब हम उसको सबसे कमजोर नागिन नहीं बोल सकते।
ऐसा कैसे हो सकता है? नागराज की अकल पर पत्थर पड़ गए हैं क्या, जो वो उनको नागरानी बना रहे हैं? अच्छा सखी, हम क्या कह रहे थे कि तुम्हारा क्या मानना है, नागराज अपनी सबसे कमजोर पुत्री को यहाँ की नागरानी घोषित करना चाहते हैं, क्या ये सही है?
वैसे हम अपनी राय दे तो नहीं सकते, पर फिर भी दे देती हूँ। नागिन मोहिनी बहुत ही कमजोर है, उन्हें अपनी शक्तियों के बारे में कुछ भी नहीं पता, तो हमारे ख्याल से वो उनको इस नागलोक की रानी बनाकर गलत कर रहे हैं, क्योंकि नागलोक की जिम्मेदारियां केवल वही संभाल सकता है जिसको नागलोक के राजपाट के बारे में जानकारी हो।
सही कह रही हो तुम। अब जैसे हमें ही देख लो, हमें नागलोक की कितनी जानकारी है, पर फिर भी हमारी कोई इज्जत नहीं है।
क्या करें अब, नागराज का मन। अब वो जिसको नागरानी घोषित करेंगे, हमें तो उन्हें ही अपनी नागरानी के रूप में अपनाना होगा।
नागिन अपनी बातें पूरी करके वहां से चली जाती है। तो वहीं विष के जहन में उस नागिन की ही बातें घूम रही थी। ये सब सोचते हुए विष खुद से कहती है।
आखिर क्या है उस मोहिनी में? क्यों नागराज मोहिनी को ही नागलोक की अगली नागरानी घोषित करना चाहते हैं? जो भी है, हमें इस राज का पता लगाना ही पड़ेगा।
नागिन विष अब अपने पूर्ण नागिन अवतार में आ जाती है और नाग महल की तरफ निकल जाती है। कुछ ही देर में नागिन विष नाग महल में जाकर अपना आकार छोटा करती है और एक वास में जाकर नागराज और उनकी अर्धांगिनी नागरानी की बातें सुनती है।
नागराज, पूरे नागलोक में हमारी पुत्री चर्चा का विषय बनी हुई है कि आखिर आप उसे क्यों नागरानी घोषित करना चाहते हैं।
नागरानी, हम उसे आने वाले समय की नागरानी क्यों घोषित करना चाहते हैं, ये आप काफी अच्छे से जानती हैं।
हम भली भांति जानते हैं, परंतु नागराज हमारी पुत्री को उसकी शक्तियां भी नहीं पता है। यदि कोई भी मुसीबत नागलोक पर आ गई तो हमारी पुत्री उस मुसीबत का सामना कैसे करेगी?
ये आपसे अच्छा कोई नहीं जानता नागरानी कि उसके अंदर की जो शक्तियां हैं वो कोई मामूली शक्तियां नहीं हैं। साथ ही हमारी पुत्री भी कोई मामूली सी इच्छाधारी नागिन नहीं। जो शक्तियां और नाग नागिनों को हमारी पुत्री में नहीं दिखती, उससे हटकर हमारी पुत्री में शक्तियां हैं। हमारी पुत्री ही है वो जो इस नागलोक का विनाश भी बन सकती है और इस नागलोक की उच्चतर शक्ति भी।
वो उस शक्तियों से हर उस चीज़ का नाश और विनाश कर सकती है जिसकी किसी ने कल्पना भी नहीं की होगी। हमारी पुत्री की शक्तियां उस समय सभी को पता चल जाएंगी जब हमारी पुत्री उसका विनाश करेगी, क्योंकि हमारी पुत्री एक मणिधारी नागिन है।
नागराज की ऐसी बातें सुनकर विष को एक बहुत बड़ा झटका लगता है और मौका देखकर नागिन विष वहां से भाग जाती है। पर वहां से जाने के बाद विष शिवजी के मंदिर में आती है और वो नाग पंडित को आवाज लगाते हुए कहती है।
नाग पंडित, कहाँ हैं आप? विष आपको पुकार रही है, कृपया कर हमारे सामने प्रकट हो।
नागिन विष की बात सुनकर वहां पर एक बहुत ही मोटा और बड़ा सांप आता है और अपने असली रूप यानी कि पंडित के रूप में आकर नागिन विष से कहता है।
क्या हुआ नागिन विष, आप अचानक हमारे पास? यहाँ आने की कोई वजह तो होगी।
नाग पंडित को मेरा प्रणाम। नाग पंडित जी, हमारे जहन में एक सवाल है और हम जानते हैं कि हमारे सवालों का जवाब आपसे बेहतर और कोई नहीं दे सकता।
विष अब नाग पंडित को सब कुछ बता देती है। ये सब जानने के बाद नाग पंडित मुस्कुराते हैं और विष को कहते हैं।
विष, ये तो विधि का विधान है। शिवजी ने नागिन मोहिनी को चुन लिया है। लोगों को लगता है कि नागिन मोहिनी कुछ नहीं है, पर वो शिवजी की चुनी हुई नागिन है। नागिन, मणिधारी नागिन।
पंडित जी, ये मणिधारी नागिन क्या होता है? क्या ये इच्छाधारी नाग नागिनों से अलग होते हैं?
हाँ, लेकिन इनकी बनावट साथ ही हर चीज़ इच्छाधारी नाग नागिनों की तरह ही होती है, लेकिन ये इच्छाधारी नाग नागिनों से अलग होते हैं। हम इच्छाधारी नाग नागिनों के नाभि में Nagmani होती है, पर इन मणिधारी नाग नागिनों के सर के ऊपर Nagmani होती है। और ये Nagmani बहुत ही अलग प्रकार की होती है। इसका आकार छोटा होता है, साथ ही ये Nagmani बैंगनी रंग की होती है। इसकी चमक काफ़ी तेज होती है। इसकी केवल चमक से ही किसी को भी मौत के घाट उतारा जा सकता है।
इसका मतलब मोहिनी मणिधारी नागिन है। पंडित जी, यदि कोई इच्छाधारी नागिन इसको हासिल करना चाहे तो?
नहीं हो सकता है। ये मणि हासिल करने के लिए कोई मामूली चीज़ नहीं है, बल्कि ये मणि स्वयं शिवजी मणिधारी नाग नागिनों को देकर भेजते हैं।
पंडित की बात सुनकर विष वहां से चली जाती है और वो उस Nagmani के बारे में ही सोचती रहती है। समय गुजरता है। समय के साथ विष मणि के बारे में सोचना बंद कर देती है, क्योंकि विष एक बहुत ही ईमानदार नागिन थी। बस इसीलिए वो कभी भी किसी के सामने मणिधारी नागिन मोहिनी की बात नहीं करती। ऐसे ही एक दिन नागिन विष मोहिनी से मिलती है और उसके कक्ष में जाती है, जहां वो देखती है कि नागिन मोहिनी अपने नागिन अवतार में है और उसके फन के ऊपर वही मणि घूम रही है। उसकी मणि को देखकर विष को अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होता। नागिन विष उससे कुछ बोल पाती उससे पहले ही वहां पर मोहिनी की माता नागरानी विष का हाथ पकड़कर उसे अपनी तरफ खींच लेती है और उससे कहती है।
विष, तुम यहाँ क्या कर रही हो?
नागरानी, ये मोहिनी।
हाँ, ये मोहिनी ही है और ये कोई मामूली इच्छाधारी नागिन नहीं है, बल्कि हमारी पुत्री एक मणिधारी नागिन है। और हम आपसे विनती करते हैं कि आप ये राज राज ही रखें।
नागरानी, यदि मोहिनी एक मणिधारी नागिन है तो आपने आज तक नागलोक के वासियों से ये बात क्यों छुपा कर रखी हुई है?
वो इसलिए क्योंकि मोहिनी अभी एक तपस्या में है। जिस दिन उसकी ये तपस्या पूर्ण होगी उस दिन मोहिनी स्वयं अपने असली रूप में सभी के सामने आ जाएगी। और हमारे ख्याल से अब वो समय आने ही वाला है। देखो, उसके फन पर चमक रही है मणि। पर विश, तुम हमसे वादा करो कि तुम ये सत्य किसी को नहीं बताओगी।
हम आपसे वादा करते हैं नागरानी कि हम इस राज को राज ही रखेंगे, पर उसके बदले हमें आपसे कुछ चाहिए।
हाँ बोलो विश, क्या चाहिए तुम्हें? यदि देने लायक हुआ तो हम तुम्हें अवश्य देंगे।
नागरानी, हमारा इस नागलोक में कोई नहीं है, यहाँ सभी के परिवार हैं, पर हमें अपने परिवार का कुछ पता नहीं है। शायद इसलिए हम आज तक पृथ्वीलोक पर नहीं गए। आप हमें वहां जाने की आज्ञा दे दीजिए। यदि आप हमें वहां जाने की आज्ञा दे देंगी तो हम भी औरों की तरह पृथ्वीलोक घूम पाएंगे। हमने बहुत सुना है वहां के बारे में।
हम तुम्हें पृथ्वीलोक पर जाने की इजाज़त देते हैं। आज से तुम्हें कोई नहीं रोकेगा पृथ्वीलोक पर जाने से।
नागरानी की बात सुनकर विश काफी खुश हो जाती है, जिसके बाद विश नागलोक से पृथ्वी लोक पर आती है, जहां वो देखती है कि पृथ्वी लोक पर काफी चहल पहल है। ये देखकर नागिन विश खुद से कहती है,
सत्य ही कहते हैं सब कि पृथ्वी लोक सच में बेहद खूबसूरत है। ऐसा करती हूँ, मैं यहाँ की हर एक जगह अच्छे से घूम लेती हूँ।
विश अब पृथ्वी लोक पर घूमने लगती है, पर तभी उसकी नजर एक दुकान पर जाती है, जहां वो एक डमी के हाथ में छड़ी देखती है। उस छड़ी में एक मणि के आकार का क्रिस्टल था और उस क्रिस्टल को देखकर वो खुद से कहती है,
हे भोलेनाथ, ये क्या है? मणि तो मोहिनी के फन पर थी, फिर ये यहाँ कैसे आ गई? यदि ये मणि यहाँ है तो इसका मतलब तो ये हुआ कि मोहिनी के फन पर वो मणि नकली है। इन पृथ्वीवासियों ने हम नाग नागिनों से धोखा किया है। कोई बात नहीं, हम अभी इस मणि को लेकर नागलोक जाएंगे और नागरानी को सारी बात बता देंगे।
विश अब अपनी शक्तियों से उस क्रिस्टल उर्फ मणि को चुरा लेती है और नागलोक चली आती है। और कुछ ही देर में विश नागरानी के पास जाती है और उसे उस मणि को दिखाते हुए कहती है,
नागरानी, ये देखिए, धरती के लोग कितने बड़े चोर हैं। उन्होंने ये मणि चुरा रखी थी और आपको पता है उन्होंने इस मणि को कैसे रखा हुआ था? ये मणि एक पुतले के हाथों से छीन कर लाई हूँ।
नागरानी विश को कुछ बोल पाती कि तभी पीछे से एक भाला आता है और विश की पीठ पर जाकर लगता है। सीधे शब्दों में कहें तो किसी ने विश की पीठ पर भाले से वार किया था। विश की आंखें लाल हो जाती है और अब जैसे ही वो पीछे मुड़ती है वैसे ही वो देखती है कि उसकी पीठ पर वार करने वाला कोई और नहीं बल्कि नागरानी की बड़ी बेटी मान्या थी। मान्या को देखकर विश दर्द में कहती है,
नागिन मान्या तुम?
हाँ, मैं जिसकी तलाश कर रही थी आखिरकार वो मुझे मिल ही गई। ये मणि, इस मणि के पीछे ना जाने मैं कितने सालों तक अपने नागलोक से दूर रही, पर अब नहीं। मुझे लगता था कि ये मेरी छोटी बहन के अंदर है, परंतु ये तो तुम्हारे पास निकली।
पुत्री, ये तुम क्या कर रही हो? तुम हमारी पुत्री हो, तुम्हें इस मणि के साथ मिलकर हमारे नागलोक की सुरक्षा करनी चाहिए।
नहीं माता, अब हम कभी वापस नहीं आएंगे। आप तब कहाँ थी जब पिता इस नागलोक की नागरानी आपकी छोटी पुत्री को घोषित कर रहे थे?
पुत्री, क्योंकि वही है जो इस नागलोक को अच्छे से समझ सकती है।
कोई बात नहीं माता, यदि वो इस नागलोक के लिए आशीर्वाद है तो हम भी इस नागलोक के लिए पापी हैं। हम इस नागलोक को तबाह कर देंगे।
इतना बोलकर नागिन मान्या एक बार फिर नागिन विष के ऊपर प्रहार करती है, पर उसी क्षण नागिन मोहिनी आ जाती है और अपनी ही बहन को एक भयानक मौत देती है। साथ ही विष भी अपने प्राण त्याग देती है।